दोस्तो आज की इस वीडियो में हम सर्सों की एक और वराइटी के बारे में बात करेंगे क्योंकि लगातार सर्सों की सिरीज में वीडियो आपको मिल रही है पीछे हम पाइनियर की जो 45 अश्चारिस आती है उसके बारे में या फिर आरच 725 जो हर्याना एगरिकल्चर युनिस्टी के आती है उसके बारे में बात कर चुके है अडवांटा की 414 आती है उसके बारे में बात कर चुके है और जो हर्याना एगरिकल्चर युनिस्टी की दो नई वराइटी आई है 14, 24 और 17 जिरोच है उनके बारे में भी बात कर चुके हैं तो वो वीडियो आपने नहीं देखी तो पहले वाले देख लेना अगर हम इस वीडियो की बात करें तो इस वीडियो में हम बात करेंगे जो पहले बायर की 52 के नाम से सरस्नों की वराइटी आती थी अब ये क्रिश्टल की 52 के नाम से आती है तो क्रिश्टल की 52 की जो वराइटी है इस वराइटी के बारे में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ये वराइटी अब की बार किस रेट के उपर बिक रही है किस रेट पर आपको इबीज मिलेगा मेरे छेतर में क्या रेट है यह मैं आपको इस वीडियो में जरूर बताऊंगा तो चलिए एक एक करकीश के बारे में इसके में में फीचर है वो हम जान लेते हैं कि इसकी विशेश्टा है क्या है सबसे पहले तो बात आएगी कि किस परकार की जमीन में ये वराइटी कामियाब है तो आप इसको बाहरी जमीन में भी लगा सकते हो और मेडियम टाइप की जमीन में भी लगा सकते हो यानि कि थोड़ी हड़की जमीन है लेकिन पानी ठीक ठाक आप गया पास में तो ऐसी जमीन में भी आप इसको आसानी से लगा सकते हो वहाँ पर भी एक कामियाब है इसके बाद में बात आती है कि इसकी बिजाई का सही टाइम क्या है तो नॉर्मली जो सरसों की बिजाई का सही टाइम होता है वो 15 अक्टूबर के आसपास होता है तो 15 अक्टूबर के आसपास आप इसको लगा सकते हो और इसकी बिजाई आप अगेती भी कर सकते हो या फिर टाइम के उपर जितना आप इसको लगाने की कोशिश करोगे उतनी ही अच्छी पैदावार देगी इसकी बिजाई ज्यादा लेट करने की नवंबर के मिड में या फिर नवंबर के लास्ट में इसकी बिजाई करने इकोसिस ना करें यह ज़्यादा अच्छी पैदावार उस टाइम पर लगाने के बाद में नहीं निकाल पाएगी तो टाइम पर बिजाई करने के लिए अच्छी जमीनों के लिए बहुत बड़ियाँ वराइटी है बड़ियाँ पैदावार देती है इसकी जो नॉर्मली टाइमिंग है पकने की वो 125 से 130 दिन के आसपास है 125-130 दिन में यह तयार हो जाती है कटाई के लाइक हो जाती है इसकी फसल की जो उचाई है हाइट है वो नॉर्मली ही जाती है 180 सेंटेमिटर के आसपास तो नॉर्मल हाइट है ज्यादा नहीं है तो कम भी नहीं है इस वराइटी में तेल की मातरा भी अच्छी खासी है 40-41% के आसपास इसमें तेल की मातरा नोर्मली पाई जाती है जो कि काफी अच्छी कह सकते हैं क्योंकि आजकल सर्शों में तेल की मातरा की भी जांच होने लगी है अब बात करें इसकी production की, कि ये पैदावार कितनी दे देती है, production में कहा तक जाती है, तो production के मामले में पैदावार के मामले में अच्छी variety में आती है, तोप variety में आती है, इसलिए मैं आपको यांपर बता रहा हूं इसकी पैदावार नूर्मली 12-14 क्यूटल तक चली जाती है अगर अच्छी जमीन है अच्छा पानी है अच्छा आप परवंदन करते हैं अच्छी देखरेख करते हैं तो 14 क्यूटल तक भी यह वराइटी जाती है अगर मोسم साथ अच्छा देता है तो अब बात करें इसके रेट की तो इस वराइटी का बीज आपको मार्केट में ये एक पैकेट जो एक किलोग्राम की है ये आपको मेरे चेतर के अगर मैं बात करूँ तो शाड़े आट सो से नो सो रुपे के आसपास मिल जाएगे हर्याना के बीवानी और हिसार चेतर में आपक इस वीडियो में वस इतना ही आपसे फिर मुलाकात होगी कोई और अच्छी जानकारी के साथ में तब तक के लिए नमस्कार